नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम भारत भूषण है, आप देख रहे हो JCB computer. फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में हम बात करेंगे आपके जितने भी Epson के प्रिंटर हैं, अगर उनमें ब्लैंक पेज आ रहा है और F1 खराब हो गया, काफ़ी बोर्ड ऐसे हैं आपको F1 उनमें नहीं मिलता है, तो उसका सॉल्यूशन आप किस तरह से कर सकते हैं इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। फ्रेंड्स, ये जो बोर्ड आप देख रहे हो ये इकतीस पचास का है, इसमें F1 आपको कहीं पर भी दिखाई नहीं देगा। अगर F1 खराब हो जाता तो ब्लैंक पेज आना स्टार्ट हो जाता है, तो F1 नहीं मिलेगा तो आप वहां पर जंपर कैसे लगाओगे। तो मैं बताता हूं आपको जंपर किस तरह से लगाना है। फ्रेंड्स, अगर कोई भी प्रिंटर है Epson का, उसमें आपने क्या करना है, ये जो हेड का पोर्ट है आपने इस तरह से रखना है, और जो ये आपको दिखाई दे रहे हैं कनेक्टर, ये आपने इसी तरह से देखने हैं। और जो ये तीसरे वाली पिन होती है कनेक्टर की, ये पॉजिटिव होती है। F1 सीधा यहीं पर आता है। जिस भी प्रिंटर में आपकी चार इंक डलती हैं उसका सभी का सेम पोर्ट होता है। तो आपने क्या करना है, आपने यहाँ से मल्टीमीटर रख लेना है और डायोड पे सेट करना है, और आपने ये देखना है कि इन पे कौन से पे आई हुई है, ये जो पिन है इन पे किस पे आई हुई है। ये पिन मान लीजिएगा इस पे आई हुई है पहले वाली पे, तो आपने यहाँ से कनेक्टर उठा के पॉजिटिव लाइन पे रख देना है, आपका F1 की प्रॉब्लम सोल्व हो जाएगी। आपने ये जरूर देख लेना है कि ये लाइन कौन सी कनेक्टर पे आई हुई है, क्योंकि काफी प्रिंटर की अलग-अलग होती हैं, इसलिए आपने इस बात का ध्यान जरूर रखना है। आपने सबसे पहले ये चेक जरूर करना है कि ये जो पिन है कहाँ पर कनेक्ट हुई है। अब आप बोलोगे कि पॉजिटिव लाइन कहाँ पर होती है। फ्रेंड्स, जो हमारे Transistor होते हैं, Transistor का जो हमारा एनपीएन Transistor होता है उसकी जो बीच वाली लेग होती है वो पॉजिटिव होती है, और जो दूसरा Transistor होता है उसकी बीच वाली लेग नेगेटिव होती है। अगर आप Transistor के बीच पर लगाना चाहो तो आप बीच में लगा सकते हो, नहीं तो आप हमारा जो मेन कैपेसिटर होता है उसकी जो पॉजिटिव लाइन होती है आप वहां पर भी इसको लगा सकते हो, या आप अपने मल्टीमीटर से चेक कर सकते हो कि नेगेटिव कौन सा है और पॉजिटिव कौन सा है। फ्रेंड्स, आप ये जो खाली जगह देख रहे हो आप यहाँ पर, यहाँ पर भी ये एक पॉजिटिव और एक नेगेटिव होती है। इस साइड पॉजिटिव होता है और दूसरी साइड नेगेटिव होता है। तो इसलिए अगर आपका F1 खराब हो जाता है तो आपने पोर्ट से जंपर उठा के सीधा पॉजिटिव लाइन पे लगा सकते हो। आप ये ऐसा किसी भी प्रिंटर में कर सकते हो। मान लीजिएगा आपका F1 है प्रिंटर के अंदर और उसके प्रिंट हैं उखड़ गए हैं, तो आप इस तरह से वहां भी जंपर लगा सकते हो। फ्रेंड्स, आपको ये यहाँ पर छोटा सा कैपेसिटर दिखाई दे रहा है, इसका जो ऊपर वाला सिरा होता है वो पॉजिटिव और नीचे वाला होता है वो नेगेटिव होता है। अगर आपके कैपेसिटर के ऊपर वाले सिरे पर वोल्टेज आ रही है तो आप यहाँ से भी जंपर उठाकर यहाँ लगा सकते हो। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। अगर इस चैनल पर आप नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। आज की वीडियो देखने के लिए आप सभी का थैंक्स।